Question number 8, a dealer purchased a fan for rupees 1080. After allowing a discount of 25% on its mark price, he gains 25%. Find the mark price of the fan. देखो गेन कितने का हुआ है, 25% का। कॉस्ट प्राइस क्या है, 1080। देखिए सॉल्यूशन लिखेंगे पहले, और ये देखिए कि कॉस्ट प्राइस कितना दे रखा है, तो आप कहोगे 1080। अच्छा गेन कितने का है, तो गेन कह रहा है 25% का है। देखो ये लिखा है ना, ही गेन्स 25%। मैं आपसे पूछूं कि सेलिंग प्राइस क्या होगा, तो आप सेलिंग प्राइस कैसे निकालोगे? तो सेलिंग प्राइस निकालोगे क्या, फॉर्मूला क्या होता है, देखो गेन के केस में ये था 100 plus gain percentage upon 100 into CP लगाते हैं, तो 100 प्लस गेन परसेंटेज कितना है देखो 25 का, upon 100 of cost price, cost price कितना है 1080। क्लियर है? चलो इसको प्लस करते हैं, 125 अपॉन 100 ऑफ 1080। क्लियर है? देखो 25 के टेबल से ये 5 टाइम्स जाता है और ये 4 टाइम्स जाता है। ठीक है, कट करते हैं इससे इसको, तो 4 टू ज़ा एट, टू बचा, और 4 सेवन ज़ा ट्वेंटी एट और 0, और ट्वेंटी सेवन फाइव ज़ा होता है 135। ठीक है, मतलब सेलिंग प्राइस हमारी इतनी आ गई है। अब एक बात देखो, मैंने कहा कि कॉस्ट प्राइस हमारा 1080 है, सेलिंग प्राइस हमारा 1350 है, और क्वेश्चन में हमसे क्या पूछा था, क्वेश्चन में हमसे पूछा था फाइंड द मार्क प्राइस, मतलब अब आपको मार्क प्राइस निकालना है। ठीक है, तो इसको एक्स लेट कर लेते हैं। ठीक है, तो अब सॉल्यूशन एक्चुअली यहां से चलेगा हमारा इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग। तो हम कहेंगे let the mark price equals to X rupees. ठीक है, एक चीज बताओ, आपने देखा होगा ये formula mark price minus discount equals to selling price, ये फॉर्मूला देखा है, मैं इसी का यूज करने वाला हूं। मार्क प्राइस कितना लेट कर लिया मैंने, एक्स माइनस डिस्काउंट, डिस्काउंट हमेशा किस पर निकलता है, मार्क प्राइस पर। तो देखो कितने का डिस्काउंट है, डिस्काउंट हमारा है, कहाँ है क्वेश्चन, ये रहा। वो कह रहा है discount of 25% on the mark price. तो मतलब डिस्काउंट कितना है? 25% ऑफ द मार्क प्राइस, और मार्क प्राइस कितना है? एक्स। और इक्वल्स टू सेलिंग प्राइस कितना है? देखो सेलिंग प्राइस कितना है? 1350। अगर आपने इसको सॉल्व कर दिया तो आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो करते हैं x minus 25% of x. तो देखो मैं यहाँ सॉल्व कर दूं, 25 परसेंटेज का मतलब अपॉन 100, ऑफ का मतलब मल्टीप्लाई और एक्स, यानी कि 25 अपॉन 100 एक्स, यही लिख देते हैं। 25 अपॉन 100 और x equals to 1350। Clear है? एलसीएम लेते हैं इसका, तो नीचे एलसीएम आएगा इसका 100, 1 को 100 बनाना है, 100 की इससे मल्टीप्लाई तो 100 x minus 25 x equals to 1350। Clear है? इसमें से इसको माइनस करोगे तो 75 x upon 100 equals to 1350। मुझे क्या चाहिए? एक्स। तो 1350 ऐसी रहा, ये चीज इक्वल के इधर जाएगी तो पलट जाएगी, तो 100 आ जाएगा ऊपर और 75 नीचे। 25 के टेबल से ये 3 टाइम्स और ये 4 टाइम्स। ठीक है, 3 से अब इसको कट करते हैं तो 3 4 ज़ा 12, 1 बचा, 15 हुआ, 3 5 ज़ा 15 और 0। इसकी मल्टीप्लाई इससे करो तो 4 0 ज़ा 0, 4 5 ज़ा 20 की 0, कैरी 2 और 4 4 ज़ा 16, 17, 18। तो मार्क प्राइस हमारी आ गई है 1800 रुपीज़। यही हमारा आंसर है। कहोगे mark price equals to hundred, eighteen hundred rupees. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन।